एक एक करके भारत के सभी राजा mughal साम्राज्य के आगे घुटने टेक चुके थे, लेकिन भारत का एक राजा ऐसा था जो mughal सम्राट अकबर के नाक में दम करके रख रखा था। आपको जानकर हैरानी होगी कि mughal सम्राट अकबर उस राजा से परेशान होकर उसके सामने एक शर्त रखता है कि तुम चाहो तो आधा भारत अपने कब्जे में ले लो, लेकिन mughal साम्राज्य के अधीन होकर राज करो। लेकिन भारत के इस महान राजा को अपना आत्मसम्मान इतना अधिक प्यारा था कि वो अकबर के हर प्रस्ताव को ठुकराकर उससे युद्ध करना सही समझता है। भारत के इस महान राजा का नाम था महाराणा प्रताप सिंह। एक ऐसा राजा जिसका नाम सुनकर अकबर के भी रोंगटे खड़े हो जाते थे। एक ऐसा राजा जिसका नाम सुनकर अकबर के सारे योद्धा कांपने लगते थे। और आज के वीडियो में हम आपको उसी महान शख्सियत के कुछ ऐसे किस्सों को सुनाएंगे जिसे सुनना हर एक हिंदुस्तानी के लिए जरूरी है। दोस्तों, महाराणा प्रताप के पिता का नाम राजा उदय सिंह था, जिनकी एक नहीं बल्कि बीस पत्नियां थी और बीस पत्नियों से उनके कुल तैंतीस बच्चे हुए थे और उन्हीं तैंतीस बच्चों में से एक थे maharana pratap, जिनका जन्म नौ मई साल पंद्रह सौ चालीस में राजस्थान के कुंभलगढ़ में हुआ। maharana pratap जब बहुत छोटे थे तभी से उनके अंदर ऐसे ऐसे गुण दिखाई देते थे जो कि एक महान राजा के अंदर होने चाहिए। सिर्फ दरबार के लोग ही नहीं बल्कि राज्य के लोग भी इस बात पर यकीन करने लगे कि जब maharana pratap बड़े होंगे तो वही उनके राजा बनेंगे। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। maharana pratap के पिता उदय प्रताप सिंह ने अपनी पसंदीदा पत्नी की बातों में आकर maharana pratap के छोटे भाई जगमाल सिंह को वहां का राजा घोषित कर दिया। उदय प्रताप सिंह के द्वारा किया गया ये एक ऐसा काम था जिसे सुनकर पूरा राज्य दुखी हो गया। दोस्तों, राजा उदय सिंह जी की बीस पत्नियों में से एक थी रानी धीरभाई भटियाणी। धीरभाई उदय सिंह की सबसे पसंदीदा पत्नी थी और धीरभाई चाहती थी कि उनके बेटे जगमाल सिंह को मेवाड़ का राजा बनाया जाए। राजा उदय सिंह बिना कुछ सोचे समझे ही जगमाल सिंह को मेवाड़ का राजा बना दिए, जबकि वो इस योग्य था ही नहीं। ये बात साल पंद्रह सौ बहत्तर की है, जब खराब सेहत की वजह से राजा उदय सिंह की मृत्यु हो गई। उनकी मृत्यु के बाद मेवाड़ के दरबारियों ने आपस में फैसला किया कि जगमाल को राजा के पद से हटाकर maharana pratap को वहां का राजा बना दिया जाए। जिसके बाद दरबारियों ने जगमाल सिंह को राजा के पद से हटाकर maharana pratap का राज्याभिषेक कर दिया और यहीं से शुरू होती है मेवाड़ के इतिहास की एक अनोखी दास्तान। वहीं दूसरी तरफ उस वक्त भारत के अधिकतर हिस्सों में mughal साम्राज्य का आतंक था। उस वक्त अकबर mughal साम्राज्य के सम्राट हुआ करते थे। अपने राज्य का विस्तार करते करते भारत के अनेक राजाओं को अपने अधीन कर चुके थे और बचा था तो सिर्फ और सिर्फ एक maharana pratap सिंह।
महाराणा प्रताप सिंह का जो मेवाड़ था वो किसी भी कीमत पर अकबर अपने कब्जे में लेना चाहता था, क्योंकि अकबर के व्यापार का जो रास्ता था वो मेवाड़ से ही होकर गुजरता था। यही वजह है कि अकबर एक एक करके अपने हर सेनापति को महाराणा प्रताप के पास भेजता था और महाराणा प्रताप को तरह तरह की लालच देते थे। यहां तक कि मेवाड़ को अपने कब्जे में लेने के लिए अकबर ने यह तक कह दिया कि चाहो तो आधा भारत अपने कब्जे में ले लो, लेकिन mughal साम्राज्य के झंडे तले आकर काम करना होगा। maharana pratap हर बार अकबर के प्रस्ताव को ठुकराते रहे। आखिरकार अंत में परेशान होकर अकबर ने युद्ध करने की सोची। और ये बात है महाराणा प्रताप के राजा बनने के महज तीन साल बाद, यानी कि पंद्रह सौ छिहत्तर की, जब हल्दी घाटी के मैदान में एक तरफ अकबर की विशालकाय सेना मौजूद थी और दूसरी तरफ महाराणा प्रताप की सेना। आपको जानकर हैरानी होगी कि महाराणा प्रताप के पास अकबर की तुलना में आधे से भी कम सैनिक मौजूद थे। जहां अकबर की टोली में अस्सी हजार से ज्यादा सैनिक मौजूद थे, वहीं दूसरी तरफ महाराणा प्रताप की टोली में महज सोलह हजार की संख्या में सैनिक थे। लेकिन इस युद्ध में महाराणा प्रताप की सेना ने अकबरी सेना का वो हाल किया जिसे सुनकर आज भी लोगों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दरअसल इस युद्ध को हल्दी घाटी के मैदान में लड़ा गया था। ये एक ऐसा मैदान है जो अरावली की पहाड़ियों के बीच मौजूद थी। अरावली की पहाड़ियों में ऐसी ऐसी जगह मौजूद है जिसके बारे में अकबर की सेना को कुछ भी मालूम नहीं था और महाराणा प्रताप की सेना अरावली के हर छोटे छोटी जगह के बारे में बहुत अच्छे से जानते थे। महाराणा प्रताप बड़ी चालाकी से अपनी सेना के हर छोटे छोटे टुकड़े को अरावली की पहाड़ियों में छुपा कर रखे थे और इसी चाल की वजह से महाराणा प्रताप की छोटी सी सेना अकबर की विशालकाय सेना पर भारी पड़ गई। दोस्तों, महाराणा प्रताप सिंह के बारे में बताया जाता है कि उनके शरीर का आकार आम इंसान के शरीर के आकार से काफी ज्यादा था। उनके शरीर का आकार कितना बड़ा था और उनके अंदर कितनी अधिक ताकत थी, इसका अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि युद्ध के दौरान वो सत्तर किलो का तो कवच ही पहन लेते थे। उनके हाथ में अस्सी किलो के वजन का भाला हुआ करता था और उनकी तलवार का वजन भी दस किलो से ज्यादा ही होता था। अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अस्सी किलो के भाले से अगर किसी के ऊपर हमला करते होंगे तो उसका हाल क्या होता होगा। महाराणा प्रताप सिंह के बारे में एक किस्सा और बताया जाता है। अकबर के सबसे बड़े सेनापतियों में से एक था बहलोल खान। अकबर अपने उस सेनापति को सबसे योग्य सेनापति मानते थे, लेकिन युद्ध के दौरान महाराणा प्रताप ने अपने तलवार के एक वार में ही घोड़े सहित बहलोल खान के शरीर के दो टुकड़े में बांट दिया। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि महाराणा प्रताप के अंदर कितनी ज्यादा ताकत थी। उनके ऐसे खतरनाक अंदाज की वजह से अकबर जैसा राजा भी महाराणा प्रताप से डरता था। युद्ध के दौरान एक बार भी अकबर की हिम्मत इतनी नहीं हुई कि वो महाराणा प्रताप के सामना कर सके। खैर, ये तो हो गई महाराणा प्रताप की बात, लेकिन उनका घोड़ा चेतक भी किसी से कम नहीं था। कहा जाता है कि महाराणा प्रताप के घोड़े चेतक जैसा घोड़ा दोबारा कभी पैदा नहीं हुआ। उनका घोड़ा नीले रंग का था जिसे अफगान से लाया गया था। महाराणा प्रताप अपने इस घोड़े से बहुत ही प्रेम करते थे।
लेकिन उस दिन युद्ध के दौरान ऐसा वाकया हुआ जिसने maharana pratap से उसका सबसे प्रिय घोड़ा हमेशा के लिए छीन लिया। उस वक्त युद्ध के दौरान अकबर के मुख्य सेनापति मान सिंह एक हाथी पर बैठकर maharana pratap के सैनिकों को एक एक करके मारता जा रहा था। maharana pratap ऐसा होते हुए देखकर तुरंत अपने चेतक को मान सिंह की तरफ मोड़ लिए। चेतक ने एक लंबी छलांग लगाई और अपना अगला पैर मान सिंह के हाथी के ऊपर पहुंचा दिया। अकबर ने अपने भाले से मान सिंह के ऊपर एक भयंकर प्रहार किया, लेकिन तभी अचानक से उस हाथी का महावत मान सिंह के बीच में आ गया। उस वक्त युद्ध के दौरान हाथियों की सूंड में तलवार बांध दिए जाते थे। हाथी ने जैसे ही अपनी सूंड को घुमाया, चेतक का अगला पैर कट गया। पैर कटने की वजह से चेतक बुरी तरह से घायल हो गया। अब उसके अंदर इतनी ताकत नहीं बची थी कि वो maharana pratap को संभाल सके। maharana pratap सिंह के घोड़े को घायल देखकर अकबर के सैनिक maharana pratap को घेरने लगे, लेकिन चेतक अपने शरीर के अंदर बची हुई ताकत को एक बार फिर से इकट्ठा करता है और उठ खड़ा होता है। आपको जानकर हैरानी होगी, एक पैर कटा होने के बावजूद भी चेतक उठा और तेज रफ्तार से दौड़ने लगा। सामने एक बाईस फीट चौड़ा नाला मौजूद था और पीछे अकबर की विशाल सेना maharana pratap को घेर रखी थी। चेतक एक पैर कटा होने के बावजूद भी इतनी तेज रफ्तार से दौड़ता हुआ आया, उछला कि वो बाईस फीट चौड़े नाले की छलांग को पार कर गया और मरने से पहले maharana pratap सिंह को एक सुरक्षित जगह पर पहुंचा गया। इस युद्ध में तो maharana pratap सिंह की हार हो गई, लेकिन maharana pratap सिंह की वीर गाथा हमेशा के लिए इतिहास के पन्नों में कैद हो गई। इस युद्ध के बाद maharana pratap जंगलों में छिपकर रहने लगे। अकबर को लगता था कि अपने हालात से तंग आकर एक दिन ऐसा आएगा जब maharana pratap उसके आगे घुटने टेक देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। maharana pratap जंगल में रहने लगे। घास फूस कच्चा पक्का जो भी मिलता रहा वो पेट भरकर खाते रहे और उस दौरान वो लगातार ऐसी रणनीति बनाते रहे कि कैसे भी करके अकबर को मेवाड़ से दूर रखा जाए। हल्दी घाटी के युद्ध के बाद भी अकबर कई सालों तक अलग अलग तरीके से maharana pratap सिंह को हराने की कोशिश करते रहा, लेकिन अकबर के हर कोशिश को नाकामयाब करने के लिए maharana pratap अकेले ही काफी थे। आपको जानकर हैरानी होगी कि अकबर कुछ ही दिनों में जंगली लोगों को जोड़कर अपनी नई सेना तैयार कर लेते थे और अकबर के सिपाही जब maharana pratap पर हमला करते तो maharana pratap के द्वारा तैयार किए गए सैनिक अकबर के सैनिकों को मौत की नींद सुला देते थे। और आखिरकार अकबर को यह स्वीकार करना ही पड़ा कि maharana pratap के मेवाड़ को कभी अपने कब्जे में नहीं लिया जा सकता। और अंत में हार कर अकबर ने मेवाड़ को हमेशा के लिए छोड़ दिया, जिसका फायदा उठाकर maharana pratap ने पूरे मेवाड़ पर एक बार फिर से अपना कब्जा कर लिया और अपने साम्राज्य को खड़ा किया।
ये बात पंद्रह सौ सत्तानवे की है, जब महाराणा प्रताप जंगल में एक एक शेर से लड़ाई करने के दौरान घायल हो गए। शेर ने उनके ऊपर बुरी तरह से हमला कर दिया था और छप्पन साल की उम्र में शेर के हमले की वजह से महाराणा प्रताप की मृत्यु हो गई। आज सैकड़ों साल बीत चुके हैं, लेकिन महाराणा प्रताप के पराक्रम को आज भी याद किया जाता है। आज भी युवाओं के मन में जोश भरने के लिए महाराणा प्रताप की वीर गाथा को सुनाया जाता है कि कैसे अपने हिम्मत के दम पर उसने अकबर जैसे विशाल साम्राज्य के सम्राट को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, क्योंकि the earth adventure in Hindi की टीम आपके लिए हर रोज ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज लाते रहती है।